एक good news है दोस्तों, जो हम back testing कर रहे थे, वो back testing हो चुकी है, अभी दो strategy back testing हुई है, और इसका visualization के लिए भी मेरे पास कुछ जुगार निकल गया है, तो हम लोग ऐसा नहीं कि back testing सारी excel में करना पड़ी है, रोई पर visualization करना पड़ेगा, मैं आपके साम बताऊंगा अभी कैसा हो हो रहा है, first of all मैं हूँ पहुन बड़दार and I welcome you to smart traders hub, now without wasting time, let's jump on to our screen, जैसे यह मैंने जो app बनाई है, इसमें क्या है, in general मैंने दो particular चीजे की है, first of all indices का different and F&O stocks का different, क्योंकि आप सब जानते ही है, कि दोनों चीजे अलग-अलग type से trading होती है, दोनों चीजों में अलग-अलग type का psychology लगती है, तो मैंने उन दोनों का कर दिया है, तो आप चाहे तो दोनों को भी select कर सकते है, single भी select कर सकते है, whatever, तो यह मेरा, यह जैसे मानलो मैंने, यहाँ पर indices, इसमें अभी मेरे पास कुछ और मेरे को improvement करना बाकी है, जैसे की मेरे को, अभी मेरे को indices के सारा back-tested data मेरे पास निकल चुगा है, मैं अभी काम कर रहा हूं कि F&O stocks का भी, जो back-tested, back-tested नहीं बोलुँगा, पहले तो मुझे historical data भी निक आप बोलेंगे, इंडिया Wix क्यों, क्योंकि Wix बहुत important role play करता है, volatility में, तो जहां भी strategy गलच जा रही है, अगर Wix पहले से पता कर देता है, तो then it is good idea, to use that also, now let's understand, these are the intervals which I have trained this for, मतलब मैंने क्या है, सारे intervals के data पे, back-testing की है, मतलब ऐसा है कि, यहाँ पर मैं एक particular strategy बता हू मैंने इसमें एक और चीज लगा रखी, मैंने बोला कि 10 तरह के अलागा combination के, 10 नहीं बोल में बहुत ज़्यादा combination है, उसके stop loss भी लगा, वो भी मैं आपको थोड़ी दर में screen बे बता हूँगा, अभी इसमें मुझे और ज़्यादा strategies डालनी है, उनके उपर भी test करना है, औ अभी मैंने दो के उपर test के लिया, इसे बहुत सारी strategies के उपर test करेंगे, and the other thing is, जो stop loss की different methods है, उनको भी हम लोग utilize करेंगे, यहाँ पर मैंने simple रखा है, percentage-based stop loss, जिसको आप R to R stop loss लगाते हैं, उसके ही साब से मैंने किया है, but however, I am going to make it more complicated, and see कि कौन सा interval पे, कौन सा symbol कि इस average profit and loss by time frame, अगर आप यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले कि मैंने सबको लगा रखा, तो मैं सबको अटा देता हूँ, first let's remove this, and let's remove this, first of all हम देखते हैं कि, जो one minute candle है, उस पे हमारा stop loss के से काम कर रहा है, one minute की candle में, अगर आप यहाँ पर stop loss, मैं सबसे maximum वाला stop loss लेके देख ठीक है, अब आप बोलेंगे 0.5 to 0.5 का इसमें मिल रहा है, तो बाकी का क्या है, चलो देख लेते हैं, अभी इसमें जो आपको profit and average profit and loss मिल रहा है, 1.4 का है, अगर 1.4 से किसी में जादा मिल रहा है, then we should go with it, why should we settle for less, now let's understand it, अभी 0.5 to 1 का का कर रेशो मेला के चलेंगे, तो अबको निफ्टी बैंक में सबसादा profit मिल गाए, ता इस 2.4 मांदो 1.4 तो पोलेंगे, 2.4 हो गया, मांदब जो रेशो एवरेंग प्रेश प्रॉफित अवरेंगे, सुस्वा जो रैशो एवरेंगे रहा है वं से बढ़ चुका है, घूरा है, आट यू जो रेशो एवरें 1 by 1, we'll go for like, 0.5 to 4 में किसमें मिलता, मदब कितने का हो गया है, 0.5 to 4, 1-8 का, profit to loss ratio, and अगर 1 minute candle पे देखे, तो हमको सबसाध सेंसेक्स मिलता, और 5.7 ratio में, अभी understand कर लेते हैं, कोई बोले कि 1 minute में लगाना बहुत मुश्किर हो जाता है, let's go for maybe 3 minutes, then we'll cancel the 1 minute, and see, तो भी सेंसेक्स में जादा रहता, and let's go for 3 के बाद 5 minutes पे चले जाते हैं, मतलब सेंसेक्स इस द विननर, अगर इस stop loss ratio के साथ में, again, 5 minutes में, अगर ये stop loss ratio काम करता है सेंसेक्स के लिए, ये वोल राउं में कुल मिला के, बहुत बाहर काम करता है, सीधर ratio 37, it's the highest, 5 minutes में भी काम करेगा, मतलब, manually भी लगाया जा सकता है, इसमें लगो का जादा ज़रूत नहीं बढ़ना जी मेरे साब से, let's go for the 10 minutes and see, 37 आया तो भी maximum result, अगर इससे भी जादा कोई दे रहा है तो, then we have to go for that, अगर आपन 10 minutes में लगाते हैं, nifty bank में, 15 का रिश्या था, but still it is less, so 10 minutes में जाते हो, we'll go for 15, क्योंकि जितना आप time frame बढ़ाते जाएंगे, उतना stable signal होगा, अपके number of trades भी कम होते जाएंगे, मतलब, आपका drawdown है, भी कम होते जाएंगे, in terms of, job का brokerage लगता है, job को STT लगता है, job को other चीज़े लगती है, again, the sensex is the winner, 15 minutes में 26, but इससे भी जादा आ रहा था, बीच में एक और candle देखिए ना, पने, जो interval, sorry, not candle, 15 minutes, now let's go for 30, and we'll go for then the 60, 30 के लिए nifty bank will be winner, and 60 के लिए भी देख लेते हैं, ऐसे आपको online कही भी available नहीं है, और आपको मिल भी नहीं सकता, क्योंकि यह एक unique है, जो मैंने खुद ने अपने experience से design की है, क्योंकि मुझे हर दिन के लिए design करना था, मैं इसमें trade recommendation के लिए, मैं अपने लिए feature डालूँगा, जिसमें यह मुझे trade recommend कर देगा, मतलब यह क्या करके, automatically analysis करेंगा कि कम से कम stop loss रहे और जो target r to r ratio, risk to reward ratio, जितना कम रहे उतना कोसी, मतलब risk जितना कम रहे, rewards उतना जादा रहना चाहिए, उस पे मैं कोन सा time frame में कोन सा particular instrument rate करना चाहिए, particular day, वो में इसके अंदर incorporate करने वाला हूँ, then back tested result भी है, अगर मैंने इससा लगाया, तो या तो मैं cumulative पर test करूँ, या per year पर test करूँ, उसके बाद यह भी देगा, अपने इससा लगाया तो मैं कोई perfect trade setup मिलेगा, हर एक दिन के लिए, मैं इसको और advance बनने वाला हूँ, जैसे मालो Thursday को मुझे कहा ट्रेट करना चाहिए, तो यह कर रहा है back test जाके, सारे Thursday पर, जो मुझे recommended list मिलेगा, एक मिलेगा, एक मिलेगा, एक मिलेगा, एक मिलेगा, एक मिलेगा, एक तारीक को कितनी पर यह success हुआ है, और Thursday को कितनी पर success हुआ है, अब इसमें और भी advance चीज़े है, वो भी हम discuss करेंगे, मैं आपको एक और जो है, यह बाकी सारे टेप का भी एक analysis दे दूँगा, बने रह दाएगा, however, let me show you, यहाँ पर आप, actually, यह turn off, turn on, सब कर सकते हैं, rather I wanted to show you, कि कि किसी को यह चीज़े थोड़ा सा, अभी में चाहता हूँ, इसको लोग बोलते है, 1-2 का stop loss ratio अच्छा रेता है, वो ratio का बोलते है, here also, मैं 1-2 का लेता हूँ, और 60 minutes लेता हूँ, तो bank is the winner, तो आपको पता है, कौन से market को आप handle कर लेंगे, मानलो, एक study काम निकरी तो you have always the fallback plan, and your risk to reward ratio is manage, उससाद क्या ही चीज़े इंदगी में, आपकी spikes manage होगी, आपकी against rate आगे, वो manage होगी, आपको पता है, कौन से interval में, मतलब ऐसा नहीं हम लोग बोलें, नहीं, spikes आदे हम 15 minutes पे rate होना चीज़े, क्यों, वहाँ पर उस volatility हाई होती है, एफिर 3.5 के बीच में लेना चीज़े, क्यों हो, कहाँ पर लिखा है, have you have anything to back it up, I have anything to back it up, I'll show you also, मैंने आपर time, day, analysis, और सब कुछ करके रखा हुआ है, यह particular 2 strategy के लेंगे, मैं सब के लिए कर सकता हूँ, अभी feature set करने आपको लगाना है trade, इस particular instrument में trade लगाना है, और आपको यह भी पता है कि आप चाहे तो उसमें यह भी fix कर सकता है, इसमें time of the day का भी है, particular day का भी है, फिर अगर मैं इसको क्या करूँगा, कि data को update करता जाऊँगा, जो strategies है, strategies भी multiple लेके आए हूँगा, और उसमें से कुछ common strategies पहले भी काम की, अभी भी काम की और हमेशा काम कर रही है, और ब्लाइंट नहीं होने वाला है, कि नहीं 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 होने लो, वो अच्छा काम कर रहा है मेरे लिए, मैं test करके रखा हूँ या रोज में trade ले रहा हूँ, क्यों भई, we'll take something different, 9 अपको कहा पता है कि stop loss औ इतना control होना ची है, पुली trade के ऊपर, और हमको पता होना ची है, एक confirmation होना ची भी इतना है, ये वो capital, इसके आधे हम लोग डिर्क्ली जाके market में एसा deploy करने वाले, we'll first do the demo trading for one month, then we'll apply the strategies, और वहां भी हम लोग बहुत advanced जाने वाले है, so stay tuned and चैनल पर बने रही है, subscribe button और चैनल और में जाना ची है, ये साव ऐसा, and it is totally backed up by scientific method, or you can say, what a logical method or backtested data, वही तो चाहिए, we are not doing here any gambling, and we need specific result, and that's what we are doing, anyway, कल की वीडियो में, हम अगला टेप discuss कर लेंगे, कि इसमें क्या है, उसको कैसे आप interpret कर सकते हैं,